नमस्कार, मेरा नाम गीता सैकिया है। मैं अंडर ग्रेजुएट हूँ और टीचिंग लाइन में मेरा आठ वर्ष की अभिज्ञता है। मेरा गृह ज़िला का नाम है नागांव ज़िला। ये असम में स्थित है। नागांव ज़िले को असम, मध्य असम भी कहा जाता है। ये नॉर्थ ईस्ट के मध्य में स्थित एक ज़िला है। हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस के बारे में कहा जाए तो असम के नववैष्णव धर्म के प्रसारक महापुरुष श्री श्री शंकर देव जी का जन्म इस नागांव ज़िले में ही हुआ था। सन चौदह सौ उनचास में नागांव ज़िले के बरदुआ के अलीपुखुरी नाम की एक छोटे से गांव में महापुरुष श्रीमंत शंकर देव जी ने जन्म लिया था। <clears throat> British अनु औपनिवेशिक काल में जब नागांव ज़िले में ब्रिटिश शासनकाल चल रहा था, तब नागांव ज़िला, ज़िले को थ्री सीज के डिस्ट्रिक्ट कहा गया था। थ्री सी का मतलब है चिकन, चिल्ड्रन एंड केसेस। ये है हमारे नागांव ज़िले के हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस। मेरे स्कूल का नाम है six one two number Kopili Shankar Sangh LP school. ये कठियातली ब्लॉक में स्थित एक स्कूल है। हमारे स्कूल में लग ट्वेंटी सेवन स्टूडेंट्स है और ये वन टीचर स्कूल है। इस स्कूल में मैं ही एक टीचर हूँ और मैं स्कूल की एचएम की भूमिका निभा रही हूँ। इस स्कूल में एडजस्टमेंट के ज़रिए एक टीचर हमारे यहाँ दिया गया है। कुल मिलाकर हम दो टीचर अभी स्कूल में पढ़ा रहे हैं। स्कूल का स्ट्रेंथ पावर यह है कि ये स्कूल बहुत पुराना स्कूल है। आज़ादी के एक साल के बाद ही हमारे यह स्कूल स्थापित हुआ था, लेकिन पहले ज़माने में तो सरकारी स्कूल में बहुत सारे स्टूडेंट्स थे, लेकिन ऐसा एक काल आया, ऐसा एक समय आया कि सरकारी स्कूल के बारे में हम अभिभावकों को कुछ ऐसा नज़ारा देखने को मिला कि सरकारी स्कूल अच्छा नहीं है। ऐसे ही होते होते आए हमारे स्कूल का भी कुछ दर्दनाक अवस्था में आ गए थे स्कूल, लेकिन इन आठ वर्ष में हम लोगों ने बहुत कोशिश किया कि स्कूल को एक ऐसी अवस्था में लाए। 1948 में एस्टेब्लिश्ड हुआ स्कूल। अब अगर कोई देखेगा तो कोई विश्वास नहीं करेगा, लेकिन हम लोगों ने कोशिश किया कि स्कूल को कुछ अच्छा बनाए, स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूल को बच्चों को मनोग्राही करे कि स्कूल में आए, इसलिए हम लोगों ने बहुत कोशिश किया। और स्कूल के स्ट्रेंथ पावर ये है कि ये गांव में, गांव के मध्य में स्थित है। यहाँ बच्चों को आने जाने में कोई दिक्कत नहीं होती। और वीकनेस ये है कि स्कूल में स्टूडेंट्स बहुत कम है। गांव में ही एक प्राइवेट स्कूल शुरू हो गया है, इसके इसके कारण ही हमारे यहाँ स्टूडेंट्स बहुत कम हो गए हैं। यही वीकनेस है कि स्कूल में बच्चों के आना, अभिभावकों को एडमिशन देना पसंद नहीं होती थी। About ZIEEI and about IP पाठशाला के बारे में कहा जाए तो ये बहुत फ्रूटफुल दो कार्यक्रम है जिसके ज़रिए हम बच्चों को मूवमेंट के ज़रिए पढ़ा सकते हैं विदाउट एनी कॉस्ट और वेरी लो कॉस्ट हम बच्चों को शिक्षा प्रदान कर सकते हैं। कोरोना महामारी के समय तो ZIEI और आईपी पाठशाला ने मुझे बहुत सहाय किया है। उन दोनों के, उन दो, ये दोनों कार्यक्रम के ज़रिए मैंने अपने बच्चों को बहुत अच्छी तरह से हैंडल कर सकती हूँ। और ZIEI ट्रेनिंग के बारे में कहा जाए तो रोहित जी हमारे ट्रेनर थे। वो वह ट्रेनर कम हमारे बंधु ज़्यादा है। हम कोई भी समस्या लेकर उनके सामने जब भी आए, फ़ोन में बात किया, व्हाट्सएप में मैसेज किए, वो तुरंत जब उनको जब भी अच्छा लगे, वो टाइम मतलब जिस टाइम में ही हम फ़ोन करते थे, जब जिस टाइम में भी हम व्हाट्सएप मैसेज देते हैं, वो तुरंत समस्या का हल निकल कर हमको प्रश्न का उत्तर दे देते हैं। Thank you Rohit ji for your helpful hand. Z I Z I I E I के ज़रिए मैं बच्चों को अच्छी तरह से उन लोगों का जो समस्या होते हैं, हम ऑनलाइन मतलब मैं व्हाट्सएप में वीडियो सेंड करती हूँ प्रत्येक मॉड्यूल की, और जो बच्चों का जो समस्या होता है मैं व्हाट्सएप के ज़रिए उनको टच करती हूँ। मैं ऑनलाइन खुद पढ़ा नहीं सकती, मैं जूम मीट या ऐसे कुछ ऐप में क्लास नहीं कर सकती क्योंकि वहाँ बच्चों के वहाँ नेटवर्क अच्छा नहीं होता, वो गांव में रहते हैं। इसके बावजूद भी हम जो कर रहे हैं, हम लोग जितने हो सके उतने जुड़ रहे हैं। उन लोगों का लर्निंग आउटकम बहुत अच्छा है। वो बहुत मतलब उन लोगों को बहुत अच्छा लगा कि मैडम जी हमें मोबाइल में भी पढ़ा रहे हैं। बच्चों को ऐसे स्कूल जब होते थे तब ऐसा कहा गया था कि बच्चों को मोबाइल देखना अलाउ नहीं है, लेकिन अब लोग उनको लगता है कि मोबाइल मोबाइल में ही हमको मैडम जी पढ़ा रहे हैं, तो ये बहुत अच्छा है। और जो ZIEI का जो प्लेफुल मेथड है, वो खेलते खेलते बच्चों को पढ़ाते हैं, पढ़ाना चाहिए, ऐसा इनोवेटिव जो आइडिया देते हैं वे लोग, वो तो बहुत फ्रूटफुल है। मैं इसके लिए सदा ZIIEI की आभारी रहूँगा। IP पाठशाला के ज़रिए मुझे वो सारा मॉड्यूल का सारांश मिल जाता है, जैसे मैं आगे बढ़ सकूँ। <clears throat> मैं चाहती हूँ कि मेरा स्कूल एक रोल मॉडल स्कूल बने। जिस स्कूल में मैंने जीवन की आधी पाठ शुरू किया की थी, उसी स्कूल में आज टीचर हूँ। जी हाँ, आप लोग सही सुन पा रहे हैं। मैं खुद सिक्स वन टू नंबर कपिली शंकर संघ LP स्कूल में स्टूडेंट रह चुकी हूँ। मैंने उस, उसी स्कूल से ही शिक्षा समाप्त किया और आज मैं वही स्कूल से बच्चों को शिक्षा दान कर रही हूँ। अगर भगवान चाहा, अगर आप लोग चाहे तो मुझे ये अवसर दे सकते हैं कि 2023 यानी 2023 में हमारे विद्यालय पूरे 75 इयर्स कंप्लीट कर चुके होंगे। इस अवसर में अगर हमारे स्कूल एक मॉडल स्कूल बन जाए तो इससे अच्छा हमारे स्थानीय लोगों के लिए कोई अच्छी बात हो ही नहीं सकती। हर कोई बच्चा, हर कोई आदमी इसके ज़रिए उपकृत होंगे। और एक बात है कि हमारे यहाँ लोग आर्थिक अवस्था से बहुत पीछे हैं, लेकिन ये एक ट्रेंड चल रहा है कि बच्चों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना है, अगर पैसा हो या ना हो इससे कोई मतलब नहीं। लेकिन मैं चाहती हूँ कि हमारे यहाँ के बच्चे सरकारी विद्यालय में पढ़े, सरकारी हर कोई सुविधा का लाभ उठा सके, और इसके लिए हमारे स्कूल रोल मॉडल स्कूल बनना बहुत ज़रूरी है। मैंने IP पाठशाला और ZIIEI के ज़रिए बच्चों को जितना हो सके अपनी रोल प्ले के ज़रिए मैं उनको इनोवेटिव आइडिया दे रही हूँ। मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ और अगर आप लोगों के साथ हो, आप लोग ने हम हमको मतलब मुझे सहाय किया तो मेरा स्कूल रोल मॉडल स्कूल बन सकती है और मैं चाहती हूँ कि मेरा स्कूल एक रोल मॉडल स्कूल बने। मैं Shri Aurobindo society, ZIIEI and HDFC को हार्दिक धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप लोगों ने हमको ऐसे बुरे वक्त में, कोरोना के वक्त में सहाय किया, आप लोग हमसे जुड़े रहे। एंड मैं चाहती हूँ कि प्लीज़ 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 मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें कि मेरा स्कूल एक रोल मॉडल स्कूल बने और ये नगांव ज़िले के एक आ, आगे हर हर कोई पहचान सके इस स्कूल को। टॉप लिस्ट में मेरे स्कूल आए और नगांव डिस्ट्रिक्ट के टॉप टॉप स्कूल में से मेरा स्कूल का नाम आए और नगांव डिस्ट्रिक्ट टॉप डिस्ट्रिक्ट में ही एक हो। Please subscribe, like and share my video. Thank you. धन्यवाद जी।